आज की वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 1999 में रिलीज हुई एक एक्शन डॉमेंट्रिक ड्रामा मुवी होगी प्यार की जीत का जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं अजय देवगन, अर्शद बारसी, निहा बाचपाई, मायूरी कांगो, मोहन जोशी, पृत्वी, रजा मुराद, अनील धवन और टीकू टलसानिया इसके इलावा इस फिल्म के स्टोरी राइटर और डारेक्टर है पी वासू और इस फिल्म को प्रिडूस किया है अनील शर्मा ने अब बात करें फिल्म की कहानी के बारे में तो इस फिल्म की कहानी कुछ यू है कि सुर्जीत यानी अनील धवन की छोटी बहन को ठाकुर मंजीद सिंग यानी पृत्वी से प्यार हो जाता है जो गाओं के सबसे बड़े आदमी ठाकुर गजिंदर सिंग यानि मोहन जोशी का छोटा भाई है इन दोनों के प्रेम के बारे में जब सुर्जीत को पता चलता है तो वो गजिंदर सिंग के पास बात करने जाता है मगर वहाँ उसे उसकी हैसियत की वज़ा से जलील किया जाता है और फिर अगले दिन गजिंदर सिंग सुर्जीत और उसकी बीवी को जान से मार देता है और मरते हैं वक्त वो अपनी आखरी खुआश का इजार करता है कि उसके दोनों बेटे राजिव और किशन को ठाकुर वजिंदर सिंग की बेटियों से ही हर हाल में शादी करनी होगी और वो ऐसा करें के ठाकुर खुद अपनी बेटियों के लिए भीक मांगे अब इसके आगे फिल्म की कहानी बहुत दिल्चस्प हो जाती है जहां राजिव का किरदार अजय देवगन और किशन का किरदार अर्शदवार से निभाएंगे अब देखना ये है के ये दोनों भाई मिलके अपने बाप का बदला कैसे लेंगे यही हमें फिल्म की आगे कहानी में देखने को मिलेगा अब बात करें डारेक्शन की तो होगी प्यार की जीत एक इंप्रेसिफ और वेल डारेक्टिट फिल्म है जहां डारेक्टर पी वासू ने स्टोरी टेलिंग बहुत अच्छे से की है इसके लावा स्कीन प्ले राइटिंग भी फिल्म को खास बनाते वे और्डियंस को शांदार सीन्स की बदूलत काफी एंटर्टेन करती है म्यूजिक की बात करें तो फिल्म का म्यूजिक भी बहुत बढ़िया है जहां सौंग तेरे प्यार में अपने वक्त का एक हिट गाना था और फिल्म के रोमेंटिक सीन्स भी इंट्रेस्टिंग है जिनने कॉमिक अंदाज में दिखाने की कोशिश की गई है इसके लावा फिल्म के डायलॉक और एक्शन सीन्स भी ठीक ठाक है अब बात करें एक्टिंग पर्फॉर्मस की तो फिल्म के लीड अक्टर अज़े देवगन और अश्यद वार्सी अपने अपने रोल्स में काफी इंट्रेसिफ लगे चाहे बात वज़े देवगन की डायलॉक डिलिवरी या फिर एक्शन सीन्स की और अश्यद वार्सी के एक्स्प्रेशन्स और कॉमिक टाइमिंग की ये दोनों ही अपने अपने रोल में काफी अच्छा काम करते नज़र आए और मोवन जोशी का किरदार भी काफी इंट्रेसिंग था जहाँ उनका ये जालिंग रोल उनकी अक्टिंग स्किल्स की वज़ा से बिलकुल रियल लगा और यही एक काबिल एक्टर की निशानी है इसके इलावा फिल्म की हेरोईंस और फिल्म की बाकी कास ने भी अपने अपने रोल्स में अच्छा काम किया है अब बात करें इस फिल्म के बजट और बॉक्स आफिस कलेक्शन की तो इस फिल्म को 7 मई 1999 को रिलीज किया गया था और इस फिल्म का बजट 6 करोड था और इस फिल्म ने इंडिया में 10 करोड 6 लाग का कलेक्शन किया था और इस फिल्म में वर्ड वाइड में 17 करोड 62 लाग का कलेक्शन किया था और ये फिल्म सैमी हिट साबित हुई थी को recommend करूंगा आप सब भी इस शांदार movie को जरूर देखिएगा